Hello friends, so from today onwards we are starting a new series and this series is going to be very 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 important. Why I am saying so? Because देखिए एमसीक्यू प्रैक्टिस का आपको इंपॉर्टेंस पता ही होगा कि जब हम एमसीक्यू को देखते हैं तो MCQs are very very important, ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं। क्यों? क्योंकि एमसीक्यू से पहला तो आपको देखिए पता चलता है आपके वीक एरियाज, ठीक है, कि कौन से एरिया में कितना आपको फर्स्ट लगाने हैं। चैप्टर्स में भी स्पेसिफिक पोर्शन पता चलता है कि इस चैप्टर में मुझे ये पढ़ना है। फॉर एग्जांपल इन्फ्लेशन है तो इन्फ्लेशन में मेरा कॉन्सेप्ट डब्ल्यूपीआई और सीपीआई उतना बेहतर तरीके से क्लियर नहीं है। जब मैं नेशनल इनकम चैप्टर देखता हूँ तो नेशनल इनकम चैप्टर में मुझे बेसिक प्राइस, मार्केट प्राइस, इन सभी के बीच में डिफरेंस क्लियर नहीं है, ठीक है। या फिर मेरे नेशनल इनकम में बेसिकली जो उससे फॉर्मूलाज बनते हैं या फिर जो कॉन्सेप्ट्स बनते हैं, जीवीए मार्केट प्राइस कैसे निकलता है, जीडीपी मार्केट प्राइस को हम एनडीपी मार्केट प्राइस में कैसे कन्वर्ट करते हैं, यहाँ मेरी इश्यूज है। ये सारी चीज़ें जो वीक एरियाज है वो आपको कैसे पता चलती है when you solve the MCQs. तो उससे होता क्या है कि जब आप वो वीक एरियाज़ को देख लेते हैं या आइडेंटिफाई कर लेते हैं तो आप उन वीक एरियाज़ पे काम कर सकते हैं और उस सिर्फ स्पेसिफिक पोर्शन को इंप्रूव कर सकते हैं। बिकॉज आप कंटिन्यूसली जब रिवीजन कर रहे हैं तो उससे आप लगातार रिवाइज तो कर रहे हैं चीज़ों को, लेकिन अपने वीक एरियाज़ पे काम नहीं कर पा रहे हैं। तो that's why MCQs are very important. Apart from that MCQ से आपको हेल्प मिलती है एक लॉजिक या फिर क्वेश्चन सॉल्विंग अप्रोच की। क्यों? क्योंकि अगर आप देखते हैं कि नॉलेज देखिए अनलिमिटेड मतलब आप ले सकते हैं, ठीक है, ऐसा नहीं है अनलिमिटेड नॉलेज आप ले सकते हैं, काफ़ी ज़्यादा रिसोर्सेज हैं, बहुत सारे नॉलेज हैं, बट आपके पास तो थोड़ा लिमिटेड नॉलेज होगा। अब उसके बेसिस पर भी आप क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं, क्योंकि मान लेते हैं आपने NCERT ही पढ़ा, लेकिन NCERT से ऐसा हो सकता है कि क्वेश्चंस आए बट आप सॉल्व ना कर पाएँ। क्यों? क्योंकि सब कुछ आप याद नहीं कर सकते, सब कुछ आप रिटेन नहीं रख सकते। लेकिन अगर आपके पास एमसीक्यू सॉल्विंग अप्रोच है तो विथ मिनिमल नॉलेज भी आप क्वेश्चन को करेक्ट कर सकते हैं। तो वो कैसे सॉल्व करते हैं या क्वेश्चन सॉल्विंग अप्रोच कैसे होती है, वो सभी पे भी हम इसमें चर्चा करने वाले हैं। तो ये एक ट्रेडिशनल सेशन नहीं होगा कि हाँ मैं क्वेश्चन आऊँगा डिस्कस करके चला जाऊँगा, मैं अप्रोच पे ही बात करूँगा। वैसे आज हमने इकोनॉमिक्स से शुरू कर रहे हैं, बट POLITY के सेशंस आएंगे तो और मजा आएंगे, फिर ज्योग्राफी, इसमें धीरे धीरे जैसे जैसे हम, अ, सब्जेक्ट्स को चेंज करेंगे वैसे वैसे आपके लिए ये सेशंस इंटरेस्टिंग होते ही चले जाएंगे। इस कारण से I said that this is very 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 important series, ठीक है। तो बाकी अगर ये सीरीज़ आपको अच्छी लग रही है तो आप अपने फीडबैक्स जो भी हैं, सजेशंस हैं, वो सारे कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं। तो आज हम बेसिकली जो स्टार्ट करने जा रहे हैं वो हम इकोनॉमिक्स स्टार्ट करेंगे, ठीक है। इकोनॉमिक्स में हम क्या करेंगे, माइक्रो इकोनॉमिक्स से स्टार्ट करें, because we are also dealing with the micro economics. तो माइक्रो इकोनॉमिक्स में आज हम चैप्टर 1 और चैप्टर 2 डील करेंगे, ठीक है, चैप्टर 1 एंड चैप्टर 2। आप में से जो इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं और जिन्होंने माइक्रो इकोनॉमिक्स की चैप्टर 1, चैप्टर 1, अ, चैप्टर 2 नहीं पढ़ा, तो वो जाकर पढ़ के आए, देन इस वीडियो को देखें, बिकॉज इसमें बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चंस होंगे, क्योंकि इसमें मैंने CAPF, CAC, और सीडीएस, इन तीनों के रेलिवेंट क्वेश्चंस को भी लिया है और कुछ क्वेश्चंस फ्रेम भी किए हैं। तो काफ़ी इंटरेस्टिंग ये सेशन होने वाला है, तो आपको जाने की ज़रूरत है और चैप्टर 1 चैप्टर 2 पढ़ के आएंगे तब इसे अगर अटेम्प्ट करेंगे तो ज़्यादा बेनिफिशियल होगा। अगर ये पढ़ने में दिक्कत आ रही है तो हमारी एक series free of cost NCERT की चल रही है, उसमें हमने ये दोनों चैप्टर कंप्लीट करा दिया, तो आप वो देख सकते हैं और फिर इस सीरीज को देख सकते हैं, ठीक है। फिर अटेम्प्ट करेंगे क्वेश्चन तो आपको, अ, ज़्यादा बेनिफिट करेगा, ठीक है। चलिए तो स्टार्ट करते हैं। देखिए पहला क्वेश्चन अगर हम देखें तो पहला क्वेश्चन ये है, for which of the following goods price elasticity of demand is generally inelastic, ठीक है। अब इस क्वेश्चन को सॉल्व कैसे करते हैं, जैसे ही क्वेश्चन आ गया इस तरह का कि इनइलास्टिक या इलास्टिक, तो सबसे पहले यहाँ लिख दो इलास्टिक, ठीक है। ये अप्रोच मैं बता रहा हूँ। अब जैसे ही इलास्टिक लिखोगे, इला-, इन इलास्टिक लिखो, इन इलास्टिक का मतलब क्या है, प्राइस में ज़्यादा चेंजेस भी होंगे, प्राइस में ज़्यादा चेंजेस भी होंगे, क्वांटिटी डिमांड में कोई ज़्यादा चेंज होगा, थोड़ा बहुत चेंज हो सकता है, यानी थोड़ा बहुत चेंज होगा लेकिन प्राइस में कितना भी चेंज हो। ये कब हो सकता है, ये तब हो सकता है जब किसी चीज़ की आपकी नेसेसिटी है। अगर कोई भी चीज़ आपके लिए नेसेसरी है तो वो आपके लिए इन इलास्टिक होगा, ठीक है। ये आपका हुआ कॉन्सेप्ट। अब क्वेश्चन को देखते हैं, क्या पूछ रहा है कि इनमें से कौन से ऐसे होंगे जिनके प्राइस इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड जो है वो इन इलास्टिक होगा। पहला एसेंशियल मेडिकल प्रोसीजर, क्या ये होगा? बिल्कुल होगा। क्यों? क्योंकि अगर हमारे प्राइस में ज़्यादा चेंजेस भी हों बट हमें अगर मेडिकल से रिलेटेड, अ, चीज़ें चाहिए या मेडिकल प्रोसीजर्स, अ, हमें लेनी है तो हम उसे लेंगे, ठीक है, प्राइस में चेंजेस होंगी तो भी। इसके अलावा क्या कॉफ़ी होगा? तो आंसर इज़ नो। अगर पेट्रोल एंड डीजल, यस। लेकिन अगर देखते हैं हम यहाँ पर कि अगर हमें यह पता चल गया कि मेडिकल्स तो होंगे, एसेंशियल मेडिकल्स तो होंगे, तो 1 1 1 यहाँ पर ये थर्ड एलिमिनेट हो जाती। इसके बाद हम कॉफ़ी के थ्रू भी एलिमिनेट करेंगे तो आंसर तो मिल जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से बाकी इसका 1 एंड 3 करेक्ट आंसर हो जाएगा because petrol and diesel is also important. Clear है? सेकंड क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं। देखिए सेकंड क्वेश्चन है हमारा basically, uh, this is the question. आप थोड़ा सा इसे वीडियो को पॉज करें और अटेम्प्ट करें, तब ज़्यादा इंटरेस्टिंग ये होने वाला है, ठीक है। अब देखिए क्वेश्चन जो है वो इंफीरियर गुड्स, गिफेन गुड्स और वेबलेन गुड्स पे है। Veblen goods, inferior goods, uh, and your Giffen goods. क्या हमने ये डिस्कस किया है? Yes, we have discussed it. अब देखिए इसमें आपको सिर्फ दो बातें याद रखनी है। अगर ये दो बातें आपने याद रख ली ना तो आपको कभी दिक्कत नहीं आएगी इस तरह के क्वेश्चन की। क्या बात है कि सर हमें पता है लॉ ऑफ डिमांड, ये तो बचपन से हम पढ़ते आ रहे हैं कि when we are talking about the law of demand, जब हम लॉ ऑफ डिमांड को देखते हैं तो लॉ ऑफ डिमांड क्या कहता है कि प्राइस आप बढ़ा दीजिए, अगर आप प्राइस को बढ़ा देंगे तो हम डिमांड को कम कर देंगे, यानी कोई चीज़ अगर महंगी है तो हम उसको कम डिमांड करेंगे और अगर वो सस्ती है तो ज़्यादा डिमांड करेंगे। प्राइस कम होगी तो डिमांड ज़्यादा होगी, प्राइस ज़्यादा होगी तो डिमांड कम होगी। ये बात हमें पता होनी चाहिए पहली, ये बेसिक बात है, सभी को पता होगी। और दूसरा कि ये लॉ कौन से दो गुड्स ओबे नहीं करते, तो वेबलेन गुड्स और गिफेन गुड्स इसे ओबे नहीं करते, ठीक है। बाकी उतना डिटेल में जाने की जरूरत ही नहीं कि सर वेबलेन गुड्स सुपीरियर गुड्स होते हैं, लग्जरी से रिलेटेड होते हैं, स्टेटस सिंबल होते हैं, गिफेन गुड्स जो इंफीरियर गुड्स हैं, ये सब जानने की जरूरत ही नहीं है। सिर्फ इतना याद रखना वेबलेन गुड्स और गिफेन गुड्स जो है इसे ओबे नहीं करते। अब क्वेश्चन को देखते हैं, तो, तो देखिए पहले ये नीचे से चलते हैं।
वेबलेन गुड्स का दिया हुआ है कि वेबलेन गुड्स ऐसे होंगे जिनकी डिमांड इंक्रीज करेगी अगर उसका प्राइस इंक्रीज करता है। प्राइस इंक्रीज करेगा तो डिमांड इंक्रीज करेगा। क्या ये उल्टा है लॉ ऑफ डिमांड के? सही, तो इसका मतलब ये सही होगा। क्यों? क्योंकि वेबलेन गुड्स और गिफन गुड्स ऐसे हैं जो इसे ओबे नहीं करते। ओबे नहीं करते मतलब प्राइस बढ़ा दीजिए तो डिमांड भी बढ़ जाएगा। नॉर्मली क्या होना चाहिए था, प्राइस बढ़ने पर डिमांड कम होना चाहिए था। लेकिन अगर आपको सिर्फ ये दो बात पता है कि वेबलेन गुड्स और गिफन गुड्स से ओबे नहीं करते तो ये सही हो गए आपकी। सेकंड पे आते हैं, यहां पर दिया हुआ है कि डिमांड डिक्रीज करेगा अगर प्राइस इंक्रीज करता है। प्राइस इंक्रीज करेगा तो डिमांड डिक्रीज करेगा। सर ये तो नॉर्मल गुड्स है और हम जब देखें गिफन गुड्स को तो गिफन गुड्स तो ओबे नहीं करता, तो इस कारण से टू को हम एलिमिनेट कर सकते हैं। क्या हम यहाँ पर जैसे ही सिर्फ हमें सिर्फ दो स्टेटमेंट पता है कि सॉरी अगर हमें पता चल गया कि टू गलत है तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, वन एंड थ्री। हमें क्या ये आगे वाले को जानने की भी जरूरत है? नहीं। ठीक है, आप इस बेसिस पर भी ऑप्शन सी को मार्क कर सकते थे, नहीं कर सकते, कर सकते थे, लेकिन फिर भी हम इसे भी डिस्कस कर लेते हैं। देखिए बाकी ये सब मैं डिटेल में नहीं बताऊंगा क्योंकि ये सारी चीज़ें हमने डिस्कस कर ली है। सेशन अगर आप देख सकते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट, ये कोई पेमेंट देने की जरूरत नहीं है। जाइए टेलीग्राम सॉरी हमारे यूट्यूब चैनल पर प्लेलिस्ट बनी हुई है economics for CAPF and CDS, वहां से देख सकते हैं। ठीक है, अब बात करते हैं इंफीरियर गुड्स की। तो इंफीरियर गुड्स की डिमांड इंक्रीज करती है जब कंज्यूमर की प्राइस डिक्री सॉरी जो कंज्यूमर की इनकम है वो कम होती है। इनकम जब कम हो जाएगी पर्सन की तो वो थोड़े से इंफीरियर गुड्स की तरफ चले जाते हैं, ये बिल्कुल सही है। ठीक है, तो वन एंड थ्री इसका करेक्ट हो जाएगा। Moving to the next question. Next question है हमारा इंडिफरेंस कर्व से। एक मैं क्वेश्चन इससे पहले सीडीएस का करवाता हूं, तब आपको इंडिफरेंस कर्व में और ज्यादा इंटरेस्टिंग होगा। दिस इज द क्वेश्चन, ये सीडीएस में आया हुआ है। ठीक है, किस में आया? सीडीएस में आया। अब इस क्वेश्चन को देखते हैं। सर क्या हमने इंडिफरेंस कर्व को पढ़ा था? हाँ हमने पढ़ा था। हमने देखा था कि एक इंडिफरेंस कर्व एक ऐसी लाइन होती है, वो लाइन ऐसी है जिसपे लेवल ऑफ सेटिस्फैक्शन जो है वो सेम होती है। ठीक है, लेवल ऑफ सेटिस्फैक्शन सेम होती है। अब देखिए यहां पर दिए हुए स्टेटमेंट्स और पूछ रहा है कि इनमें से कौन सा करेक्ट है, which of the following statement is correct. ठीक है, देखिए पहला कॉन्वेक्स ओरिजिन है, हमें नहीं पता, मान लो नहीं पता, वैसे मैंने आपको बताया बट नहीं पता क्योंकि कॉन्वेक्स कॉनकेव में हम थोड़े कंफ्यूज हो गए, मुझे नहीं पता। चलिए ठीक है, मैं इससे रिलेटेड अभी सोचूंगा नहीं। दूसरा मैं कहता हूं कि इंडिफरेंस कर्व जो है, जैसे जैसे हायर इंडिफरेंस कर्व होंगी वैसे वैसे हायर लेवल ऑफ सेटिस्फैक्शन। तुरंत स्ट्राइक करना चाहिए कि सर we know that अगर हम इंडिफरेंस कर्व में जैसे जैसे ऊपर जाते हैं, यही तो इंडिफरेंस मैप है, सेटिस्फैक्शन लेवल बढ़ती है, दस यूनिट, बीस यूनिट, तीस यूनिट, चालीस यूनिट, कुछ याद आ रहा है? बिल्कुल सही। तो दूसरा तो करेक्ट है, तो दूसरा करेक्ट है, जिसमें दूसरा नहीं होगा वो तो गलत ही हो जाएगा। इसके अलावा कह रहा है कि इसके अलावा कह रहा है कि ये एक दूसरे को कट करेगा, एक दूसरे को कट करेगा। मैंने आपको समझाया था कि सर क्या ये एक दूसरे को कभी कट कर सकता है? आंसर इज नो। क्यों? क्योंकि ये एक ऐसा पॉइंट हो जाएगा जो इंटरसेक्शन वाला पॉइंट होगा, उसमें कितनी सेटिस्फेक्शन होगी। अगर इसमें दस मिलती है, इसमें बीस मिलती है, तो इस पॉइंट को क्या कहोगे? ये पॉइंट तो इस पे भी है और इस पे भी है, तो क्या ये हो सकता है एक पॉइंट पर एक ही सेटिस्फेक्शन होगी, या तो दस होगी या बीस होगी। अगर ये कट कर दिया तो हम अगर इसके अनुसार माने, अगर इस लाइन के अनुसार माने तो ये वाली हो जाएगी ट्वेंटी इस पॉइंट में, जस्ट अ मिनट में कलर चेंज कर देता हूँ। ये वाली पॉइंट हो जाएगी हमारी 20, और अगर इस लाइन के अकॉर्डिंग माने तो ये 10 हो जाएगी। तो क्या ये पॉसिबल है? नहीं, तो कट तो नहीं कर सकती, तो 3 तो गलत है, 3 जैसे ही गलत होगा आंसर कौन सा हो जाएगा हमारा? Answer will be our B, that is 1 and 2। क्या हमें कॉन्वेक्स कॉन्केव के बारे में जानने की जरूरत है? नहीं, लेकिन फिर भी अगर हम थोड़ा सा देखें, इस तरह से अगर आप लाइन बना दें तो ये आपका कॉन्वेक्स होता है, ठीक है, कॉन्वेक्स, ठीक है, क्लियर है, कॉन्वेक्स टू ओरिजिन, क्लियर है। तो ये कॉन्वेक्स टू ओरिजिन होता है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका बी। आप थोड़ा इस, इस वाले को देखते हैं, uh, coming to the our question this, ठीक है, ये इंडिफरेंस कर्व से रिलेटेड है। देखो इसमें ही पूछा है सिंपल, हमें इंडिफरेंस कर्व के बारे में पता है, ठीक है, we know about the indifference curve. अब देखिए यहाँ कह रहा है कि वेलफेयर इकोनॉमिक्स से रिलेटेड इनकरेक्ट मुझे पूछा है, तो मुझे नहीं पता वेलफेयर इकोनॉमिक्स से रिलेटेड है या नहीं, ठीक है। It provides the combination of two goods, uh, equal satisfaction, ठीक है पता है, बट हमें अभी नहीं देखेंगे। ये क्या है, two indifference curve usually intersect each other, क्या कट करेगा? आंसर इज नो। क्या ये करेक्ट हो जाएगा आंसर? ठीक है, यही क्वेश्चन सी ए पी में भी आया हुआ है, आप जाके चेक कर सकते हैं, ठीक है, सी ए पी में सेम यही लाइन पे। तो आपको समझ आ रहा है कि देयर आर सर्टेन एरियाज, कुछ एरियाज ऐसे होते हैं क्वेश्चंस जो हैं वो वहीं से बनते हैं, क्वेश्चंस कहाँ से बनते हैं? वहीं से बनते हैं, क्लियर है। तो ये क्या हो गया, इंटरसेक्ट नहीं करेगा। बाकी ये सारा आप देख सकते हैं, अ, लिमिटेशंस ऑफ द बजट हमने बहुत ही डिटेल में डिस्कस किया है, ये भी पॉइंट डिस्कस किया है, ये भी डिस्कस किया है, और वेलफेयर इकोनॉमिक्स से रिलेटेड है ये हमने डिस्कस नहीं किया है एज इट इज, लेकिन अगर कॉन्सेप्ट लगाएंगे तो ये भी डिस्कस्ड है, ठीक है, क्लियर है। आगे बढ़ जाते हैं, इसके पहले के क्वेश्चंस डिस्कस हैं, yes. Coming to the next question, अब आते हैं क्वेश्चन इस पे। क्वेश्चन है हमारा, ये भी हमने डिस्कस किया है, law of diminishing marginal utility के रेफरेंस से बताना है। वीडियो पॉज करें और थोड़ा सोचें, ठीक है, वीडियो को पॉज करना है और थोड़ा सोचना है इस क्वेश्चन के बारे में। देखिए law of diminishing marginal utility क्या होता है सर, मुझे पता है इस बारे में, हाँ पता है। क्या पता है सर कि मैं अगर एक मैंगो खाता हूँ तो उससे ज़्यादा सेटिस्फेक्शन मिलेगी, दूसरी खाऊंगा तो और थोड़ा कम मिलेगी। मैं पानी से मान लेता हूँ, अ, प्यास लगी है वो आपको, यू आर थर्स्टी, एंड पहली ग्लास वाटर से आपको मान लेते हैं कुछ 10 यूनिट्स ऑफ सेटिस्फेक्शन मिली, दूसरी पियेंगे तो उससे कम मिलेगी, फिर तीसरी पियेंगे तो उससे भी कम मिलेगी, चौथी पियेंगे तो और भी कम मिलेगी, उसके बाद आपका पेट भर जाएगा, उसके बाद आप नहीं पी सकते। तो ये क्या है, लगातार क्या होती है, कम होती है, मार्जिनल यूटिलिटी कम होती है। डिमिनिशिंग का मतलब क्या होता है, मार्जिनल यूटिलिटी जैसे जैसे हम कंज्यूम चीज़ें ज़्यादा करते चले जाएंगे वैसे वैसे हमारी सेटिस्फैक्शन लेवल कम होती चली जाएगी। अब क्वेश्चन पढ़ते हैं। It states that marginal utility of consuming each additional unit declines with consumption decreases. क्या कंजम्पशन डिक्रीज करने पे? नहीं, कंजम्पशन तो सर बढ़ानी है, तभी तो मार्जिनल यूटिलिटी कम होगी। तो statement one is incorrect. Coming to the next statement, in accordance with the law marginal utility become negative at when total utility remains constant. आपको याद होगा कि टोटल यूटिलिटी कब कांस्टेंट होता है, when total utility constant. Simple सी बात है, टोटल यूटिलिटी तब कांस्टेंट होगी जब मार्जिनल यूटिलिटी जीरो हो जाए, क्योंकि जीरो होगी क्योंकि मार्जिनल यूटिलिटी ही तो जोड़ता है टोटल यूटिलिटी बनने के लिए। हमने ये सब बहुत ही डिटेल में डिस्कस किया विथ टेबल, जाकर देख सकते हैं, एज इट इज क्वेश्चन आप इसको सॉल्व कर लेंगे, ठीक है। नहीं सॉल्व हो रहा है इसका मतलब आप वीडियो, अ, नहीं अच्छे से देखें, ठीक है। एज इट इज हमने, अ, टेबल बना के पूरा डिस्कस किया है। तो क्या ये यहाँ पर होगा नेगेटिव? नहीं, जीरो होता तो हो जाता, तो ये भी गलत है, तो दोनों ही स्टेटमेंट गलत है। यहाँ पर करेक्ट ही पूछा है, ये सब ध्यान दीजिए, करेक्ट ही नॉट करेक्ट पूछ रहा है, तो नाइदर हो जाएगा करेक्ट, ठीक है। आगे बढ़ जाते हैं क्वेश्चन पे। ये बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, अभी हमने डिस्कस किया। मैंने क्या बोला सर, दो बातें पता होनी चाहिए कि सर एक होता है लॉ ऑफ डिमांड और दूसरा होता है गिफेन गुड्स और वेबलेन गुड्स। ऐसे दो गुड्स हैं जो इसको ओबे नहीं करते, प्राइस बढ़ेगी तो डिमांड कम होती है, किस में? लॉ ऑफ डिमांड में। अब चलिए हम देखते हैं, पहले नॉर्मल गुड्स की बात बाद में करेंगे, पहले हम गिफेन और वेबलेन को ही देखेंगे बिकॉज ईजी है हमें प्रिडिक्ट करना, तो हम पहले वही देख लेते हैं। यहाँ देखिए वेबलेन गुड्स, वेबलेन गुड्स का कह रहा है डिमांड इंक्रीज करेगा अगर प्राइस इंक्रीज करेगा। यूजुअली होना क्या चाहिए, प्राइस इंक्रीज करने पर डिमांड कम हो जानी चाहिए, लेकिन यहाँ डिमांड इंक्रीज कर रहा है, बिल्कुल सही बात है, क्योंकि लॉ ऑफ डिमांड नहीं मानना चाहिए। और वेबलेन गुड्स कह रहा है कि लॉ ऑफ डिमांड, वेबलेन गुड्स का यहाँ स्टेटमेंट क्या कह रहा है कि लॉ ऑफ डिमांड ओबे नहीं कर रहा, तो इसे तो हम सही मान लेंगे। तो जहाँ थ्री नहीं होगा वो तो बिल्कुल ही गलत ही हो जाएगा, ठीक है, बाकी तीन में है, चलिए ठीक है। गिफेन गुड्स पे आ जाते हैं। गिफेन गुड्स कह रहा है कि डिमांड इंक्रीज करता है अगर फॉल इन प्राइस। अरे सर ये तो नॉर्मल गुड्स की कहानी है, क्योंकि अगर प्राइस कम होगी, अगर प्राइस कम होगी तो डिमांड इंक्रीज करेगी, ये तो नॉर्मल गुड्स का है। गिफेन गुड्स का क्या होना चाहिए था, उल्टा होना चाहिए था, प्राइस कम हो गई तो डिमांड भी कम हो जानी चाहिए, प्राइस ज़्यादा हो गई तो डिमांड भी ज़्यादा हो जानी चाहिए, तो उल्टा होना चाहिए। तो दो तो गलत है, तो दो गलत, दो गलत, आंसर क्या होगा? क्या ज़्यादा ये जानने की और ये जानने की ज़रूरत है? नहीं, लिमिटेड नॉलेज अगर आपके पास है तो आप क्वेश्चन सॉल्व कर लेंगे। और सारे क्वेश्चन प्रीवियस ईयर वाले हैं, मैं मतलब हियर एंड देयर से मैंने कलेक्ट किए हैं, ठीक है। तो क्लियर है, तो थ्री एंड फोर करेक्ट हो गया, ठीक है। बाकी आप ये पढ़ें ये पढ़ें, क्यों पढ़ना सर, दो बात तो याद रखेंगे तो क्वेश्चन तो बन ही जाता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे क्वेश्चन को देखते हैं। ये क्वेश्चन सीडीएस में आया हुआ है, ईयर आई थिंक 2018 है, देख सकते हैं आप, 2018 या 19 होगा, 19 आई थिंक, देख सकते हैं, फिर भी चलिए ठीक है। यहाँ क्या कह रहा है, टोटल यूटिलिटी मैक्सिमम होती है जब जीरो जाती है marginal utility, yes not correct ही पूछा है, ठीक है, यस ये सही है, क्योंकि हमने अभी भी बात की थी जीरो होती है तो कांस्टेंट हो जाती है और उसके बाद वो कम होनी स्टार्ट होती है। मैंने ग्राफ के थ्रू भी बताया था, टोटल यूटिलिटी लगातार बढ़ती है और एक स्टेट ऐसा होता है जहां मार्जिनल यूटिलिटी जीरो होती है, फिर ये कम होना स्टार्ट होता है जब नेगेटिव में चली जाती है मार्जिनल यूटिलिटी, और ये क्या है, मैक्सिमम है टोटल यूटिलिटी। ग्राफ के साथ बताया है, जाके देख सकते हैं।
मूविंग टू द नेक्स्ट, तो अगर नेक्स्ट को हम देखें टोटल यूटिलिटी डिक्रीजेस जब नेगेटिव होता है, हमने बात की जब मार्जिनल यूटिलिटी कम होगी तो ये धीरे धीरे कम हो जाएगा। ये ग्राफ भी अगर आपको वो वाला पता है जो हमने बनाया था मार्जिनल यूटिलिटी और टोटल यूटिलिटी का, तो उससे भी हो जाएगा। इसके बाद टोटल यूटिलिटी इंक्रीज है, जब वो पॉजिटिव होता है, हमने देखा कि ये मार्जिनल यूटिलिटी पॉजिटिव होगी तो ये हो गया। मैं फिर से ये ग्राफ बना देता हूँ आपके लिए अगर आ, किसी स्टूडेंट को दिक्कत हो रही है तो। वैसे तो हमने इसे डिस्कस किया है तो आप जाकर देख सकते हैं। देखिए ये अगर मैं ऐसे बना दूँ, ठीक है, ये ऐसे बना दूँ तो ये हो गई टोटल यूटिलिटी, यहाँ पे मैक्सिमम ये कब होगी, जब मार्जिनल यूटिलिटी जीरो होती है, ठीक है। अब जिनको समझ नहीं आ रहा है वो सीरीज देख सकते हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट है, ठीक है। मार्जिनल यूटिलिटी नेगेटिव होगी तो ये टोटल यूटिलिटी कम हो रही है, टोटल यूटिलिटी बढ़ रही है जब मार्जिनल यूटिलिटी पॉजिटिव होगी, और तीनों ही स्टेटमेंट यही है, ठीक है, सिर्फ एक ग्राफ में जो बातें कही हुई, लेकिन नहीं भी पता तो भी हो जाएगा। क्यों? क्योंकि यहाँ देखिए क्या बात कह दी, मार्जिनल यूटिलिटी और एवरेज यूटिलिटी इक्वल होती है। क्या होती है सर? इक्वल नहीं, मार्जिनल यूटिलिटी अलग है, एवरेज यूटिलिटी टोटली अलग है। तो क्या पूछा था इसमें? Not correct, option D is the incorrect one, so इसी यही आंसर आपका हो जाएगा। मूविंग टू द नेक्स्ट, ये capf में आया हुआ है, ईयर इज 2021, यस सर 2021, 2021, यस हाँ 2021 ही है, ठीक है। इसमें क्या पूछा है कि नॉट करेक्ट बताना है आपको प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी फ्रंटियर से रिलेटेड, ठीक है। अब वैसे तो ये क्वेश्चन इसके नीचे भी है, बट ठीक है इसी पहले डिस्कस कर लेते हैं। प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी फ्रंटियर याद है क्या? याद है क्या? ऐसे बनता है, ठीक है, पहला ही चैप्टर में हमने डिस्कस किया था, ठीक है। चलिए देखते हैं, कह रहा है कि नॉट करेक्ट पूछा है, production possibility frontier is downward slope at the right of the resources are limited, ठीक है, बट ठीक है नहीं पता उतना, चलिए आगे देखते हैं। आगे क्या कह रहा है, different combinations of various goods and services given, given the available, available resources and technology denoted to the production possibility frontier, ठीक है देखते हैं। एनी पॉइंट ऑन और inside the production possibility frontier attainable existing resources, ठीक है देखते हैं। अगला है कि on the production of production possibility frontier the output of one commodity can be increase without changing the another commodity. क्या ऐसा हो सकता है सर? हमने बात की थी कि अगर एक ज़्यादा चाहिए तो दूसरे को कम करना पड़ेगा। अगर आप एक ज़्यादा चाहते हैं, एक की प्रोडक्शन बढ़ाना चाहते हैं तो दूसरे के लिए आपको कम करना पड़ेगा। क्या ऐसा हो सकता है? नहीं हो सकता। तो यही आपका इनकरेक्ट है, इसका मतलब ये आंसर हो जाएगा। वैसे क्या ये सारे पॉइंट्स हमने डिस्कस नहीं किए? किए हैं। आपको मैंने ये पॉइंट बताया था, नहीं बताया था कि जब ये लाइन पे या इसके अंदर सारे ही पॉइंट्स हो सकते हैं, इसके बाहर के पॉइंट्स नहीं हो सकते। इसके अंदर के पॉइंट्स लोगे तो रिसोर्सेज फुल्ली यूटिलाइज नहीं होंगी, और इस लाइन पे लोगे तो सारे फुल्ली रिसोर्स यूटिलाइज होंगे, और इसके बाहर तो आपके रिसोर्स के वो चीज़ बाहर हो जाती है। क्या डिस्कस किया था, नहीं किया था? क्या ये हमने डिस्कस किया था कि नहीं कि different combinations of goods and services given resources से हम बना सकते हैं, नहीं बना सकते? बिल्कुल। और क्या यहाँ पर हमने यही बात की थी कि नहीं कि ये डाउनवर्ड स्लोपिंग राइटवर्ड है? बिल्कुल सही। लेकिन इंटरेस्टिंग बात मैं आपको यहाँ दिखाता हूँ, ये क्वेश्चन आई थिंक 2018 में आया और ये 2020, अ, 2021 में आया है, ठीक है। आप देखेंगे ऑलमोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन है, पी वाई क्यू डायरेक्टली रिपीटेड। देखिए कैसे, यहाँ क्वेश्चन क्या पूछा है कि प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी फ्रंटियर में कौन सी बात सही है, यहाँ नॉट करेक्ट पूछा है। अब देखिए सेम ऑप्शन को ही घुमा घुमा के यहाँ पे दिया हुआ है। देखिए पहला दिया हुआ है यहाँ पर economy has to sacrifice some production of one commodity in order to increase the production of another commodity. क्या ये सही है? बिल्कुल सही है। There is no limit और constraint of the economy in the production of goods and service. क्या लिमिट नहीं है? रिसोर्सेज आर लिमिटेड। इकोनॉमिक्स का तो पहला ही यही है कि रिसोर्सेज सर लिमिटेड होते हैं, इसीलिए तो हमें क्या करने की ज़रूरत है, हमें रिसोर्स एलोकेशन करने की ज़रूरत है। और इकोनॉमिक्स की तो ज़रूरत ही तभी पड़ती है जब रिसोर्सेज लिमिटेड है, ठीक है। तो क्या नो लिमिटेड हो गई? नहीं, और इसमें आई थिंक करेक्ट ही पूछा है। चलिए ठीक है, तो ये पहला तो सही हो गया। इसके अलावा हम आगे देखते हैं, economy can produce more of one commodity without, क्या यही स्टेटमेंट था? नहीं था, ये देखिए सेम स्टेटमेंट, ठीक है, सेम स्टेटमेंट। इसके बाद देखिए ये क्या होती है, अपवर्ड स्लोपिंग, क्या होती है, डाउनवर्ड स्लोपिंग, सो डाउनवर्ड होती है, ठीक है। यहीं पे देखिए यहां क्या दिया हुआ है, देखिए this is downward not upward. तो आप देखेंगे एज इट इज, सिर्फ ऑप्शंस को यहाँ पर ये भी गलत हो गई, ये भी गलत हो गई, और कौन सा सही हो जाएगा, ये इसमें करेक्ट ही पूछा था। और सेम इसी का देखेंगे तो आपको 2021 में भी देखने के लिए मिला। तो देखेंगे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की भी काफ़ी इंपॉर्टेंस होती है। आई होप आज के क्वेश्चंस हमने कंप्लीट कर लिए हैं, ठीक है। तो I hope this session help you lot. जाइए तुरंत कमेंट सेक्शन में और एफर्ट्स कैसे लगे आपको बताने हैं। और अगर आप चाहते हैं इसी तरह का POLITY, ज्योग्राफी, साइंस सभी पे इसी तरह के इंटरेस्टिंग सेशंस हो, और खासकर अगर ज्योग्राफी POLITY में, क्योंकि यहाँ तो मैं बहुत सारे आपको एलिमिनेशन और ये सारी चीज़ें बताऊंगा जो कि काफ़ी हेल्प करेंगे। इकोनॉमिक्स में आपको बहुत ही मज़ा आया होगा आई होप। तो जैसा भी लगा हो सेशन आप कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। ये सेशन अगर आप चाहते हैं कि इस सीरीज़ को हम कंटिन्यू करें टिल एग्जाम, तो आप बता सकते हैं, हम लोग टिल एग्जाम जो है इस सीरीज़ को कंटिन्यू करेंगे। थोड़ा डिले हो सकता है, ठीक है, बट देखिए रेगुलर नहीं होंगी इसकी क्लासेस, ठीक है। हम, अ, फोर, टू टू थ्री डेज में कोशिश करेंगे कर लेने के लिए, ठीक है। बाकी आप अपना बताएं, जैसा रहेगा सपोर्ट उस अनुसार से हम इसे कंटिन्यू करेंगे। आई होप आज के क्वेश्चन सॉल्व करने से आपको मज़ा आया हो और इंसाइट एक नई मिली हो, ठीक है, कि सर लिमिटेड नॉलेज से आपका हो सकता है, बशर्ते आपको पता होना चाहिए कि क्या लिमिटेड नॉलेज की ज़रूरत है। अगर आपको पता है कि लॉ ऑफ डिमांड और वेबलेन और गिफेन दोनों उल्टे होते हैं तो क्वेश्चंस ऑलमोस्ट बनेंगे, ठीक है। आपको पता है इंडिफरेंस कर्व से क्वेश्चन आ रहा है, अभी तो हमने आइसो क्वांट वाला क्वेश्चन ही नहीं लिया था, एक आइसो क्वांट पे भी क्वेश्चन आ चुका है, आइसो क्वांट कर्व पे, ठीक है, बट ठीक है, तो क्लियर है। तो I hope this session was helpful, ठीक है। बाकी इकोनॉमिक्स की सीरीज हम कंटिन्यू करेंगे जैसे हम कर रहे हैं। जिनको क्वेश्चन सॉल्व करने में दिक्कत आई है, जाइए economics series free of cost, बहुत ही डिटेल के साथ हम कॉम्प्रिहेंसिवली कवर कर रहे हैं, वहां जाके आप देख सकते हैं, ठीक है। बाकी thank you and have a nice day.